So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे IOC की। Indian Oil Corporation लिमिटेड में अगर देखें तो काफ़ी अच्छी न्यूज़ यहाँ पर सामने आ रही है। इन न्यूज़ को देखकर लग रहा है कि स्टॉक में आने वाले टाइम में काफ़ी बड़ी बढ़त देखने को मिलने वाली है, क्योंकि ये न्यूज़ है क्वार्टर टू से रिलेटेड और साथ ही dividend से रिलेटेड। तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर देना। साथ ही आप प्राइस एक्शन सीखना चाहते हो तो आप हमारे सेकंड चैनल चार्ट वाला को भी सब्सक्राइब कर सकते हो, जिसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। IOC की बात करें तो 88.40 रुपीज़ के अराउंड यहाँ पर शेयर क्लोजिंग देता हुआ नजर आया। पिचा पिचे पिचानवे पैसे के अराउंड अगर आप देखोगे मॉर्निंग में ही स्टॉक ने अच्छी बढ़त बताई थी। 87.45 के अराउंड ओपन हुआ था और 88.55 का इसने हाई भी लगाया। पिछले कुछ टाइम से अगर आप देखो तो गिरावट आ रही थी, खासकर एक गिरावट हमें 6 अक्टूबर के बाद देखने को मिली है, बट वही अब ये जो शेयर है ये रिकवरी की ओर जा रहा है। साथ ही यहाँ पर अगर देखें मार्केट ने भी काफ़ी अच्छी रिकवरी आज बताई है, एक अच्छी रैली इस मार्केट ने बताई है, तो उसे देखकर लगता है कि स्टॉक में भी आने वाले टाइम में एक तगड़ी बढ़त देखने को मिलेगी। एक महीने में छः रुपये गिरा, छः महीने में तो ग्रोथ ही है और एक साल में भी। तो यहाँ पर लेवल्स भी काफ़ी शानदार है और न्यूज़ भी। यहाँ पर डायरेक्टर की बड़ी घोषणा हुई है। अनुज जैन जो है वो यहाँ पर एज ए फाइनेंस डायरेक्टर उन्हें अपॉइंट किया गया है Indian Oil Corporation लिमिटेड में। तो अनुज जैन यहाँ पर डायरेक्टर को लेकर ये न्यूज़ जो है काफ़ी हद तक पॉजिटिव है और इसका इम्पैक्ट भी शेयर के ऊपर पड़ा है क्योंकि काफ़ी हद तक वो एक्सपीरियंस है। वही अगर हम बात कर ले क्वार्टर टू के रिजल्ट्स की, तो यहाँ पर जो OMC शेयर्स हैं, जो OMC शेयर्स हैं उनकी यहाँ पर रिपोर्ट हमें देखने को मिली है। और वही अगर देखें रिपोर्ट में क्या है तो अर्निंग जो है OMC शेयर्स, यानी अगर देखें तो ऑयल सेक्टर के शेयर है, ऑयल मार्केटिंग कंपनीज, जिनमें IOC यहाँ पर टॉप करता है। और क्वार्टर टी रिजल्ट प्रीव्यूज की अगर बात कर ले तो अर्निंग में यहाँ पर शार्प राइज हमें देखने को मिल रहा है। और वही अगर हम बात कर ले जो IOC है वो यहाँ पर लीड द पैक, यानी अगर देखें तो IOC यहाँ पर टॉप में नज़र आता है। तो IOC के रिजल्ट्स यहाँ पर शानदार हमें देखने को अब मिल सकते हैं, इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। और वही अगर देखें यहाँ पर लिखा हुआ भी है, earning on oil marketing companies in the second quarter of current fiscal is expected to moderate from record highs achieved in the previous quarter. तो यहाँ पर अगर देखें एक रिकॉर्ड हाई यहाँ पर लग सकता है और इसकी वजह से हमें यहाँ पर dividend का भी अनाउंसमेंट हो सकता है। क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूँ मैं आगे बताने वाला हूँ। According to a report by JM Financials, quarter two earning of OMCs is expected to moderate from the record high in the April-June quarter due the sharp impact on marketing segment earning on account of higher international crude prices. तो जिस तरीके से क्रूड प्राइसेस में हाई यहाँ पर नज़र आ रहे हैं, उसी वजह से यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग, अ, रैली इसके रिजल्ट्स में भी हमें पड़ती पड़ती हुई देखने को नजर आएगी। इन चीज़ों का भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो dividend कैसे, dividend हमें कैसे मिलेगा, तो यहाँ पर उसे डिस्कस करें। तो यहाँ पर आईओसी की बात करें तो सैंतीस बार कंपनी dividend दे चुकी है। यहाँ पर अगर बात करें तो इसने कोविड के टाइम भी दो बार dividend दिया है और वही अगर बात कर ले 2020 में एक बार, 2021 में इसने तीन से चार बार तक के dividend दिए। वही 2022 की मैं बात कर लूँ तो कंपनी ने एटलीस्ट टू टाइम्स dividend हमें दिया है। दोनों ही बार यहाँ पर अगर देखो एक फाइनल dividend था और एक इंटरिम dividend था। बट कंपनी ने 2023 की अगर मैं बात कर लूँ तो जुलाई मंथ में कंपनी की ओर से dividend दिया गया, वो भी तीन रुपये का dividend फाइनल dividend था। बट कंपनी का आप रिकॉर्ड उठा के देख लो, एक फाइनल dividend और एक इंटरिम dividend दे दी है कोविड पीरियड को छोड़कर। यहाँ पर आप हर टाइम देख सकते हो हमें dividend तगड़े देखने को मिलते हैं। सिर्फ इसने इंटरिम dividend दिया था 2020 में और उसका, उसकी भरपाई इसने अगले साल 2021 में कर दी, लगभग चार बार dividend देके। तो इन पॉइंट्स को भी नोट डाउन करके रखना है। तो यहाँ पर आईओसी में अगर देखें 2023 में सिर्फ एक ही बार हमें dividend मिला है और हाईली चांसेस है कि कंपनी की ओर से इस साल और एक dividend अनाउंस होगा, क्योंकि रिजल्ट्स की अगर बात कर ली जाए तो रिजल्ट्स में तो यहाँ पर एक शार्प रैली हमें देखने को मिल सकती है। वॉल्यूम की बात करें तो वन करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू आज भी उठाया गया। और वही अगर देखें हंड्रेड परसेंट जो कम्युनिटी सेगमेंट्स की बात कर लें तो यहाँ पर हंड्रेड परसेंट लोगों का मानना है कि आपको इस शेयर में बाइंग की ओर जाना चाहिए। तो ये पॉजिटिव यहाँ पर फैक्ट है, एक पॉजिटिव चीज़ें होती हुई आईओसी में नज़र आ रही है और आईओसी का जो शेयर है वो आने वाले टाइम में भी एक अच्छी ग्रोथ बताने वाला है। तो यहाँ पर हमने इस चीज़ को देख लिया। अब बात करते हैं लेवल्स की। तो लेवल्स की अगर बात कर ले, कल जो पॉइंट्स हमने डिस्कस किए उन पॉइंट्स के हिसाब से अच्छी रैली इस शेयर ने यहाँ पर बताई। और वही अगर आप देखो आज जो है ये शेयर, ये जो ट्रेड लाइन है इसके ऊपर ये सस्टेन किया, यहाँ से आप देखो ऊपर की ओर गया और सस्टेन करके ही ये अपसाइड की ओर जाने के लिए बिल्कुल यहाँ पर रेडी है और आज गया भी। प्रीवियस और यहाँ पर ट्रेडिंग सीजन की बात कर ले तो स्टॉक में एक फॉल आया था और आज देखें तो ब्रेकआउट के बाद ऊपर गया था। प्रीवियस वीडियो देखा होगा तो आपको ये चीज़ें काफ़ी अच्छी तरीके से समझ में आने वाली हैं। पंद्रह मिनट के चार्ट फ्रेम पर अगर हम देखें स्टॉक को, पंद्रह मिनट के चार्ट फ्रेम पर अगर हम डिस्कस करें तो पहले शेयर में हमने कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस किए थे, उसमें हमने क्लियरली कहा था स्टॉक में एक बिल्कुल ऊपर से एक फॉल आया, फिर यहाँ पर अपसाइड डाउन मोमेंटम हुए, एक inverted pole and flag type pattern यहाँ पर बना और उसके ब्रेकडाउन के बाद एक बड़ा फॉल हमें कल देखने को मिला। इजराइल वॉर का भी इम्पैक्ट रहा और वही अगर हम देखें जो ये ट्रेड लाइन है, एक सपोर्ट ट्रेड लाइन है नीचे से और ऊपर से अगर हम देखें तो एक रिजेक्शन ट्रेड लाइन है। तो इस दो ट्रेड लाइन के बीच ये अगेन सस्टेन कर रहा है।
और बिल्कुल यहाँ से हमें उम्मीद है कि ये जो शेयर है सीधा यहाँ से एक बड़ा मोमेंटम बताए, एक अपसाइड की ओर का जो इम्पैक्ट है वो काफ़ी हमें शानदार देखने को मिला है। तो आज स्टॉक में तो बिल्कुल अच्छी रैली देखने को हमें मिली है और यहाँ पर अगर हम देखें तो कहीं ना कहीं अपने प्रीवियस हाई को भी ये ब्रेक अगर करता है तो यहाँ से कल 89.50 रुपीज़ के अराउंड भी जा सकता है, जो इस ट्रेड लाइन के अराउंड का होगा। तो ए पॉइंट जो है इन्हें भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो ये जो लेवल्स है, जो रिजेक्शन लेवल मैंने बताया और साथ ही जो सपोर्ट लेवल मैंने बताया, तो ये हमारे लिए इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए हैं क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो शेयर है ऊपर से हमें रिजेक्शन बताते हुए नजर आते हैं। लेवल में यहाँ पर आप देखो यहाँ से रिजेक्शन मिला, यहाँ से रिजेक्शन मिला, अगेन यहाँ से रिजेक्शन है और यहाँ पर आप देखो यहाँ से भी रिजेक्शन। तो मल्टीपल टाइम स्टॉक ने हमें ऊपर की ओर के रिजेक्शन दिए, डाउन साइड की ओर से अच्छे सपोर्ट देखने को हमें मिले और वही आप देखो एक proper falling wedge type pattern बनता है। और इसी के साथ अगर ये इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन को ब्रेक करता है अपसाइड की ओर तो यहाँ से जो ये शेयर है और अच्छे रिटर्न देगा, एक बेहतरीन रैली हमें देखने को मिल सकती है इस शेयर में। तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखने वाला है, ध्यान रखना है। और वही अगर हम देखें तो यहाँ पर जो शेयर है नाइन्टी सिक्स रुपीज़ के अराउंड भी जा सकता है। तो यहाँ पर 96 के अराउंड अगर ये जाता है तो आपको हर शेयर पे आठ रुपये तक के फ़ायदे भी, आठ रुपये तक का फ़ायदा भी देखने को मिल सकता है। तो इन पॉइंट्स को भी आपको नोट डाउन करके रखना है। और जो ये ट्रेड लाइन्स है, ये ट्रेड लाइन हमारे लिए काफ़ी हद तक इंपॉर्टेंट थी, तो इन ट्रेड लाइन्स को भी यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं। एक मिनट, तो यहाँ पर थोड़ा बड़े टाइम फ्रेम पर हम जाएंगे, जैसे डे वन के टाइम फ्रेम पर। तो डे वन के टाइम फ्रेम पर अगर आप इन ट्रेड लाइन्स को देखो तो यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हो। तो ये जो ट्रेड लाइन्स है काफ़ी हद तक इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये लेवल्स के ऊपर ये काफ़ी टाइम से अगर देखें सपोर्ट ले रहा है, काफ़ी टाइम से इस इन लेवल्स को रिजेक्शन, इन पॉइंट्स को रिजेक्शन भी दे रहा है। ये जो पर्टिकुलर लेवल्स हैं यहाँ से सपोर्ट लेके ऊपर गया, अगेन सपोर्ट लेके ऊपर गया और यहाँ पर मैंने कल बोला था कि इसके नीचे अगर सस्टेन कर जाता है तो एक फॉल आएगा, बट इसके ऊपर ही अगर चले जाता है तो यहाँ से एक रिकवरी भी देखने को हमें मिल सकती है। कहीं ना कहीं हमें एक head and shoulder type pattern भी यहाँ पर देखने को मिल रहा था। तो बड़े टाइम फ्रेम पर अगर हम देखें, जैसे वन वीक के टाइम फ्रेम पर कुछ पॉइंट्स हैं जो अगर हम उन पर ध्यान दें तो ये जो पर्टिकुलर लेवल था ये काफ़ी हद तक इंपॉर्टेंट लेवल था, क्योंकि यहाँ पर अगर हम देखें तो ऊपर का जो लेवल था यहाँ से हमें रिजेक्शन मिला था और इसी के अराउंड सस्टेन भी किया और यहाँ से भी एक रिजेक्शन मिला था। तो ये जो पर्टिकुलर दो पॉइंट्स हैं हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, तो इसीलिए इन पॉइंट्स को हम काफ़ी हद तक काफ़ी टाइम से यहाँ पर, यहाँ पर अगर देखिए फॉलो कर रहे हैं। और ऑलरेडी ये जो शेयर है इसमें एक inverted head and shoulder type pattern भी था यहाँ पर, जिसके ब्रेकआउट के बाद बढ़त रही, वो हम प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। और यहाँ पर एक असेंडल टाइप ट्रायंगल भी बना है, तो सस्टेन करके हमें उम्मीद है कि ये शेयर आने वाले टाइम में एक अच्छी ग्रोथ बताए, एक अच्छी बढ़त बताए। इन पॉइंट्स को भी आपको नोट डाउन करके यहाँ पर रखना है। सो I hope video आपको हेल्पफुल लगा होगा, अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और कोई भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करने से पहले इन शेयर्स का एनालिसिस कर लेना। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट, अगर आपको प्राइस एक्शन सीखना है तो आप हमारे सेकंड चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल।